हेलो एवरीवन, सो आज हम जिस टॉपिक को कवर करने जा रहे हैं वो टॉपिक है बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन। इस चैप्टर के अंदर जो आज हम स्पेसिफिकली कवर करेंगे वो है इंट्रोडक्शन एंड kingdom Monera. तो आज हम बायोलॉजिकल किंगडम क्लासिफिकेशन का इंट्रोडक्शन और kingdom Monera के कैरेक्टर्स और उसमें आने वाले जितने भी ऑर्गेनिज्म हैं उनके बारे में स्टडी करने जा रहे हैं। ओके, ये क्लास इलेवेंथ बायोलॉजी का Chapter-2 का Part-1 है। सो स्टार्ट करते हैं ये टॉपिक ओवरव्यू के साथ, जिसमें हमको इस टॉपिक के अंदर कौन-कौन से पॉइंट कवर करने हैं ये हम देख लेते हैं। सबसे पहले हम सबसे पहले देखेंगे introduction of the topic, then history of the classification, okay, then two kingdom classification system, then limitation of that two kingdom classification, क्यों, क्यों वो दो किंगडम वाला क्लासिफिकेशन, uh, पूरी तरीके से सक्सेसफुल नहीं हुआ, फिर need of a proper classification, proper system of classification, फिर चेंजेस क्या होते गए ओवर the time classification में, uh, उसके बाद हम पढ़ेंगे फाइव kingdom Classification, उसके बाद देखेंगे स्पेसिफिकली हमारा जो आज का टॉपिक है kingdom Monera, उसके बाद ग्रुप, ग्रुपिंग ऑफ बैक्टीरिया, ठीक है, how can be, uh, bacteria can be grouped together और organize into the different type of various group, okay, then characteristic of bacteria that is autotrophism and heterotrophism, now then, uh, reproduction in bacteria, then last topic is mycoplasma. So all these topics we have to cover under this module. So starting from the introduction, uh, introduction में ये देखेंगे कि हमने बहुत सारी लिविंग ऑर्गेनिज्म को, uh, जब से सिविलाइजेशन हुआ है, स्टार्ट हुआ है, जब से यानी कि ह्यूमन बीइंग का जो, uh, सिविलाइजेशन हुआ है तब से ही एनिमल को क्लासिफिकेशन करने के कई अटेम्प्ट शुरू किए जा चुके थे। Primarily, uh, primarily, uh, it was not done using scientific criterias. तो उस शुरू शुरू में ये सब जो क्लासिफिकेशन था वो किसी भी साइंटिफिक थेसिस को लेकर या साइंटिफिक, uh, क्राइटेरिया या साइंटिफिक विजन हाइपोथेसिस को लेकर के नहीं किया जाता था, but born out of use for the organism for own use, just like, uh, अपने सहूलियत के हिसाब से इंसानों को जिन जिन, uh, ऑर्गेनिज्म की ज़रूरत पड़ती है या पड़ती थी उसके हिसाब से उन ऑर्गेनिज्म को क्लासिफाई कर दिया, जैसे फूड के लिए, शेल्टर के लिए एंड क्लॉथिंग के लिए। तो हमको पता है कि बहुत सारे ऑर्गेनिज्म पहले ह्यूमन बीइंग, अ, कार्निवोरस था, तब, अ, हंटिंग करता था और एनिमल्स को खाते थे जो अर्ली मैन थे, तो हमको ये पता है। तो उस समय जो है फूड के लिए किस किस ऑर्गेनिज्म, कौन कौन से ऑर्गेनिज्म एडिबल है, कौन कौन से नहीं है, इस तरीके से, है ना। फिर कुछ ऑर्गेनिज्म जो है वो शेल्टर के लिए भी, मतलब शेल्टर मीन्स जैसे कि, अ, If you know that point कि जो dog was the first domesticated animal, ठीक है, तो जो डॉग था वो प्रोटेक्शन के लिए यूज़ होता। काउ एंड बफेलो जो यूज़ होती थी for the milk, milk production के लिए यूज़ होता था, यूज़ होती है या यूज़ होता था, ठीक है। हनी भी है, हनी प्रोडक्शन के लिए, शीप जो है वूल के लिए। तो क्लॉथिंग भी एक बहुत ज़रूरी चीज़ है और बहुत सारी जो जैसे कि जानवरों की जो हेयर्स हैं या उनकी जो लेदर जो हमको मिलता है वो बहुत सारे एनिमल से मिलता है और पहले भी बनता था। तो इस तरीके से फूड, शेल्टर और क्लॉथिंग के लिए एनिमल्स को उनके हिसाब से क्राइटेरिया में डिवाइड करते थे, not using the scientific vision और हाइपोथेसिस। सो अगर हिस्ट्री हम देखेंगे तो Aristotle was the earliest attempt a more scientific basis of classification. तो अरिस्टोटल थे जिनको हम फादर ऑफ बायोलॉजी भी बोलते हैं, तो वो उन्होंने स्टार्ट किया क्लासिफिकेशन करना। तो उन्होंने सबसे पहले प्लांट्स को, प्लांट्स को उनके मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर के हिसाब से तीन उसमें डिवाइड किया। फर्स्ट जो थे वो ट्रीज का ग्रुप था, सेकंड जो था वो श्रब का था और थर्ड जो था वो हर्ब का था। ट्रीज जो बहुत उसकी एक कैनोपी होती है, एक बड़े से स्टेम से वो लगे होते हैं और उसकी एक प्रॉपर कैनोपी होती है, तो इस तरीके से ट्री बनते हैं। श्रब जो होते हैं वो जो छोटी, जिनको हम हिंदी में बोलते हैं झाड़ियाँ, तो वो वुडी होते हैं, छोटे होते हैं, है ना, और शॉर्ट प्लांट्स होते हैं। हर्ब जो होते हैं वो ग्रीन प्लांट्स होते हैं मेनली, और एज अ वो ग्रीन ही रहते हैं बर्थ टू डेथ तक के, तो उन प्लांट को बोलते हैं हम लोग हर्ब्स। तो इस तरीके से उन्होंने पहले डिस्क्राइब किया सिंपल मॉर्फोलॉजिकल करेक्टर, अंदर पे ज़्यादा करेक्टर को स्टडी नहीं किया गया, बस ऊपर ऊपर के हिसाब से डिवाइड कर दिया। तो ये भी एक टाइप का क्लासिफिकेशन हुआ, ठीक है। उसके बाद एनिमल को भी उन्होंने वो किया, तो एनिमल को उन्होंने सिर्फ दो कैटेगरी में डिवाइड किया। फर्स्ट ऐसा, ऐसे एनिमल्स जिनका ब्लड जो है रेड कलर का होता था, यानी कि रेड ब्लड एनिमल्स, और ऐसे animal for those blood have non red blood, और रेड, रेड कलर का नहीं होता था। जैसे कुछ ऑर्गेनिज्म होते हैं जिनका blood yellow, green, blue, purple होता है, तो मैं बता दे, बता सकता हूँ, जैसे अर्थवर्म है तो उसका जो है ग्रीन कलर का ब्लड। तो इस तरीके से अलग-अलग टाइप के ऑर्गेनिज्म के ब्लड जो है वो अलग-अलग कलर के अपीयरेंस में थे, तो उसके हिसाब से उन्होंने डिवाइड कर दिया, ठीक है। अब उसके बाद देखेंगे टू kingdom classification system. ये थोड़ा सा साइंटिफिक बेसिस था, जैसे हमने पिछले भी मॉड्यूल्स में पढ़ा है टू kingdom Classification के बारे में। अ, तो इनके इस क्लासिफिकेशन सिस्टम को इंट्रोड्यूस करने वाले थे कैरोलस लीनियस, ओके। इन्होंने इनको फादर ऑफ क्लासिफिकेशन भी बोलते हैं। तो उन्होंने इस सिस्टम को डिस्क्राइब किया और उन्होंने क्या किया, प्लांटी और एनिमेलिया ऐसे दो किंगडम बनाए और उन किंगडम्स में अलग-अलग ऑर्गेनिज्म को रखा। तो प्लांटी में उन्होंने सारे प्लांट्स को रखा और एनिमेलिया ग्रुप में उन्होंने सारे एनिमल्स को रखा। ये क्लासिफिकेशन लीनियस के द्वारा प्रपोज किया गया था, ठीक है। नाउ उसके बाद कुछ लिमिटेशन आ गए टू kingdom Classification के, यानी कुछ हद तक के जो था ये टू kingdom Classification पूरा परफेक्ट नहीं बैठा, तो उसकी क्या-क्या कमियाँ हो सकती हैं। तो उसमें है कि this system did not distinguish between prokaryote और यूकैरियोट। हम जानते हैं कि प्रोकैरियोट वो सेल्स होती हैं जिसमें न्यूक्लियस जो है वो क्लियरली डिफरेंशिएट नहीं होता, यानी प्रिमिटिव टाइप ऑफ सेल होती है, और यूकैरियोट जो है वो एडवांस टाइप की सेल होती है जिसमें सेल ऑर्गेनाल और सेल का न्यूक्लियस जो है वो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से सेपरेट रहता है। तो इस तरीके से, अ, जो टू kingdom Classification था वो प्रोकैरियोट और यूकैरियोट में कोई डिफरेंस नहीं बताता था, सबको एक ही ग्रुप में रख दिया जाता था। यूनिसेल्यूलर और मल्टी सेल्यूलर दूसरा कमी थी। तो ये क्या था कि वो क्लासिफिकेशन सिस्टम यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिज्म को और मल्टी सेल्यूलर ऑर्गेनिज्म को अलग-अलग ग्रुप्स में नहीं रखता था, बल्कि वो सिर्फ प्लांट और एनिमल के हिसाब से वो ग्रुपिंग करता था। फिर थर्ड था फोटोसिंथेटिक यानी एल्गी जैसे और नॉन फोटोसिंथेटिक यानी फंजाई, ये दोनों को एक ही यानी प्लांट किंगडम में रख दिया गया, जबकि दोनों में बहुत डिफरेंस होता है। एल्गी जो होता है वो अपना फोटोसिंथेसिस करके अपना फूड खुद प्रोड्यूस कर लेता है, जबकि फंजाई जो होता है वो नॉन फोटोसिंथेटिक होता है, वो सेप्रोफिटिक न्यूट्रिशन करता है, यानी कि सड़े गले चीज़ों के ऊपर जो ऑर्गेनिक सब्सटेंस होते हैं उसको वो एज अ फूड लेकर के अपने आप को, अ, सस्टेन करता है, सर्वाइव करता है, ठीक है। तो इस, ये क्या था, this system was easily done and easy to understand. बहुत समझने के लिए तो बहुत आसान है ये सिस्टम टू किंगडम, बट बहुत सारे ऑर्गेनिज्म जो है वो दोनों कैटेगरी में नहीं आते, आइदर ना वो प्लांट बोल सकते हैं हम उसको, ना ही उसको एनिमल्स बोल सकते हैं। जैसे फंजाई का एग्जाम्पल आप ले लो, तो fungi is not a plant और फंजाई इज not a animal, तो उनको किस कैटेगरी में हम रखें। तो इस तरीके से जो कन्फ्यूजन क्रिएट हुई, तो वो जो सिस्टम था वो इनएडुकेट हो गया फॉर अ लॉन्ग टाइम, ठीक है। फिर this system was till used very recently, but ये सिस्टम बहुत सालों तक के अभी तक चला, ठीक है, लेकिन बाद में इसको अलग कर दिया गया। टू kingdom Classification उतना, अम, प्रॉपर नहीं है। So why we need a proper system of classification, why we require something that is, that can be, uh, categorize all the living organism in a certain groups or certain division that can, uh, help us to understand very well about them. Okay, so a need was felt for a system of classification including beside the gross morphology other character. तो बहुत सारे अलग कैरेक्टर को भी उसमें इंक्लूड किया जाए, जैसे कि सेल स्ट्रक्चर को इंक्लूड किया जाए, उसका वॉल जो कैसा है, सेल वॉल को, नेचर ऑफ वॉल को इंक्लूड किया जाए, उनके हैबिटेट कहाँ कहाँ हैं, यानी वो कहाँ कहाँ रहते हैं उसके हिसाब से, मोड ऑफ रिप्रोडक्शन क्या है या मेथड ऑफ रिप्रोडक्शन क्या है, इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप उनके बीच में अगर है तो वो किस तरीके की है। तो ये सारी चीज़ों को इंक्लूड किया जाए तब वो क्लासिफिकेशन जब होगा ऑर्गेनिज्म का, तब यानी ये सारे कैरेक्टर को इंक्लूड करना मस्ट है, ठीक है।
ओवरव्यू या मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर को देख के हम डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते। तो चेंजेस हुए फिर क्लासिफिकेशन सिस्टम में टाइम के साथ साथ। Classification system of living organism undergone the several changes over time. तो उसमें क्या क्या चेंजेस हुए? Through plant and animal kingdom have been constant under all different system. लेकिन फिर भी प्लांट और एनिमल किंगडम था वो सारे, उस सारे क्लासिफिकेशन सिस्टम में बना रहा, ठीक है। To understanding of what groups और organism may be included under this kingdom have been changing. The number and nature of other kingdom also have been understood differently by different scientist over time. तो चेंजेस होते गए ग्रुप्स में, ठीक है। Number of kingdom, nature of kingdom भी चेंज हुआ और अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट साइंटिस्ट ने डिफरेंट डिफरेंट तरीके से उनको समझा। तो इसमें सबसे ज़्यादा जो वेल एक्सेप्टेड है that is five kingdom classification, ठीक है। तो ये फाइव kingdom Classification जो था वो दिया था आर एच विटेकर नाम के एक साइंटिस्ट ने, उन्होंने ये सिस्टम को प्रपोज किया। अ, ये इसमें इन्होंने क्या किया, लिविंग वर्ल्ड को टोटल फाइव किंगडम में बांट दिया। फर्स्ट किंगडम था that is Monera, second was the Protista, third was the Fungi, fourth was Plantae and fifth was Animalia. और इस किंगडम, इन टाइप के किंगडम के क्लासिफिकेशन के लिए उन्होंने, अ, ये जो कैरेक्टर यूज किए, मेन क्राइटेरिया सेल स्ट्रक्चर, ठीक है, thallus organisation, mode of nutrition, reproduction and phylogenetic relationship, ठीक है। सेल स्ट्रक्चर मतलब सेल कैसा है, प्रोकैरियोटिक है या यूकैरियोटिक है। थैलस ऑर्गेनाइजेशन कैसा है, अगर बॉडी थैलस है तो यानी बॉडी का शेप कैसा है। मोड ऑफ न्यूट्रिशन यानी किस तरीके से वो खाना खाते हैं, या फोटोसिंथेटिक है, ऑटोट्रॉफिक है, हेटेरोट्रॉफिक है, किस तरीके का उनमें। रिप्रोडक्शन जो है वो बाइनरी फिजन के थ्रू होता है, मल्टीपल फिजन के थ्रू होता है, एसेक्सुअल होता है, सेक्सुअल होता है, डीएनए ट्रांसफर होता है, नहीं होता है, ये सब चीज़ें। फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप मतलब कौन से ऑर्गेनिज्म इनके आसपास डेवलप हुए हैं या ये किस ऑर्गेनिज्म से डेवलप होके बने हैं, तो इस तरीके से एक रिलेशनशिप भी स्टडी करते हैं। अ, तो इसमें ये फाइव kingdom Classification जो था, तो ये कुछ हम इसमें देख सकते हैं। जैसे कि पहले उन्होंने क्राइटेरिया बनाया कि सेल का स्ट्रक्चर, तो सेल स्ट्रक्चर में उन्होंने देख लिया प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक, तो जो प्रोकैरियोटिक थे उसको मोनेरा में रख दिया उसने, उन्होंने, ठीक है। फिर यूकैरियोटिक में भी दो टाइप की सेल होती है, यूनिसेल्यूलर या मल्टीसेल्यूलर। तो यूनिसेल्यूलर थे उनको उन्होंने प्रोटिस्टा में रख दिया। फिर मल्टीसेल्यूलर में भी दो category, with cell wall, without cell wall. तो जो विथ सेल वॉल थी, विदाउट सेल वॉल थी, उसको एनिमेलिया में रख दिया, और जो विथ सेल वॉल थी अब उसमें भी दो हैं, एक फोटोसिंथेटिक और एक हेटेरोट्रॉफिक। तो फोटोसिंथेटिक मतलब अपना खाना खुद बना सकते हैं, हेटेरोट्रॉफिक मतलब अपना खाने के लिए, अपने फूड के लिए दूसरे अदर एनिमल पे डिपेंड रहते हैं। तो इस तरीके से दो किंगडम बन गए। फिर प्लांटी और फंजाई। तो इस तरीके से देखा आपने कुछ कुछ कैरेक्टर्स यूज़ करके हम उस क्राइटेरिया से उनको अलग अलग करते जा रहे हैं और इस तरीके से जो फाइव kingdom Classification का जो कॉन्सेप्ट है वो पूरी तरीके से बैठ रहा है इसमें, ठीक है। तो ये Robert R, Robert H Whittaker ने ये सिस्टम बताया था, ठीक है। इसी सिस्टम को हम इस पूरे बुक में फॉलो करेंगे और इस पूरे चैप्टर में फॉलो करेंगे। तो सबसे पहले हमको पढ़ना चाहिए उस हिसाब से kingdom Monera. तो अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अपना first kingdom, that is Monera. तो ये आपको पहले देख सकते हैं कि kingdom of protist, kingdom of monerans, kingdom of fungi, kingdom of plants और किंगडम ऑफ एनिमल्स। कौन कौन से ऑर्गेनिज्म इसमें दिख रहे हैं आप एक ओवरव्यू ले सकते हैं, आ, किस तरीके के ऑर्गेनिज्म किस टाइप के किंगडम में मिलेंगे। Okay, now we are starting our first kingdom, that is kingdom Monera. तो kingdom Monera में बैक्टीरिया आते हैं। तो ये एक्चुअली ये बैक्टीरियल किंगडम है। तो bacteria are the sole member of this kingdom. They are most abundant micro organism that almost occur everywhere. Abundant मतलब होता है ये हर जगह पाए जाते हैं, कौन सी ऐसी जगह नहीं है अर्थ में जहाँ बैक्टीरिया नहीं है। Everywhere on the earth they are present. Okay, example hundred bacteria present in handful of soil. एक मुट्ठी गीली मिट्टी में hundreds of bacteria present है। They are also live in extreme habitat. अब ऐसा नहीं है कि सिर्फ बैक्टीरिया बहुत सेफ, वेल प्रोटेक्टेड, मॉइस्ट जगह पे रहती है, बहुत एक्सट्रीम हैबिटाट में भी मिल जाते हैं, जैसे हॉट स्प्रिंग मतलब गर्म झीलों में, हाँ, डेजर्ट्स यानी रेगिस्तान में, स्नो यानी जहाँ पे पूरी साल भर बर्फ पड़ती है वहाँ, डीप ओशंस गहरे समुद्र में। तो इस तरीके से बहुत सारे जहाँ पे दूसरे कोई ऑर्गेनिज्म हमको नहीं मिलते नॉर्मली। आप रेगिस्तान में चले जाओ, इक्का दुक्का बहुत कम ही ऑर्गेनिज्म हमको दिखते हैं। तो ऐसी जगह पे भी जो है एक्सट्रीम हैबिटाट में भी ये सर्वाइव कर सकते हैं, विथ स्टैंड कर सकते हैं। Many of them live in और इन और ऑन अदर अदर ऑर्गेनिज्म। कुछ जो है दूसरे ऑर्गेनिज्म के ऊपर रहते हैं या अंदर उनके पैरासाइट के फॉर्म में रहते हैं। तो जैसे हमारे अंदर भी जैसे कोई बैक्टीरियल डिसीज हो जाती है, यानी कि वो बैक्टीरिया हमारे बॉडी के अंदर कैसे बन के आया, पैरासाइट बन के आया। अगर इस स्किन इन्फेक्शन होता है, बैक्टीरियल स्किन इन्फेक्शन इन्फेक्शन, तो वो बैक्टीरिया हमारी स्किन के ऊपर आ जाते हैं, ठीक है। अब ग्रुपिंग ऑफ बैक्टीरिया कर लेते हैं। तो बैक्टीरिया को शेप के अकॉर्डिंग अगर हम डिवाइड करें तो चार पार्ट में बैक्टीरिया डिवाइड होते हैं। एक होता है कॉकस, सेकंड होता है बेसिलस, थर्ड होता है विब्रियम और फोर्थ होता है स्पाइरिलम। अब ये सब क्या है, कॉकस जो होता है वो स्पेरिकल शेप होते हैं, इसलिए उसको कोकस या कॉक्काई बोलते हैं प्लूरल फॉर्म में। जैसे एग्जांपल है Streptococcus pneumoniae. Streptococcus pneumoniae is the bacteria that is responsible for typhoid in human, ठीक है। तो टाइफाइड कॉज करता है, सॉरी न्यूमोनिया कॉज करता है, pneumoniae. Okay, now Second is bacillus. Bacillus is like, uh, lactobacillus जो मिल्क में मिलता है, जिसकी वजह से कर्ड बाकी फॉर्मेशन हो पाता है। तो बेसिलस जो है सिलेंड्रिकल शेप होता है। विब्रियम जो होता है वो जैसे विब्रियो कॉलरी है तो वो कॉमा शेप्ड जो है, अ, बैक्टीरिया, अ, होते हैं। और स्पाइरिलम जो है तो स्पाइरल के फॉर्म में रहते हैं, जैसे स्पाइरलिस, ठीक है। तो इस तरीके से, अ, बैक्टीरिया शेप के अकॉर्डिंग जो है उसको हम कॉकस, बेसिलस, विब्रियम और स्पाइरिलम में डिवाइड कर सकते हैं। Now other characteristic of bacteria, और क्या कैरेक्टर्स हो सकते हैं? Bacterial structure is very simple but they are more complex in behaviour. Simple बहुत होते हैं लेकिन उनका बिहेवियर बहुत कॉम्प्लेक्स होता है। जैसे bacteria as a group show the most extensive metabolic diversity as compare to many other organism. Bacteria ही वो ग्रुप है जिसमें सबसे ज़्यादा मेटाबॉलिक वेरिएशन दिखता है, यानी अलग-अलग तरीके से जो बैक्टीरिया है, न्यूट्रिशन, एक्सक्रीशन, ये सारी चीज़ें आप करते हैं। तो सबसे पहला यहाँ पे हम एक कैटेगरी स्टडी करने वाले हैं, that is ऑटोट्रॉफिज्म। ये उसके, ये है। तो कुछ बैक्टीरिया जो होते हैं ऑटोट्रॉफिक होते हैं। Autotrophic that is they can synthesize their own food from inorganic substances. Okay, so उस ऑटोट्रॉफिक के हिसाब से भी बैक्टीरिया को, अ, दो पार्ट में हम डिवाइड कर सकते हैं on the basis of the source of synthesis of food, जहाँ से वो फूड लेते हैं। तो फर्स्ट हो सकता है that is photosynthetic autotrophic. Photosynthetic autotrophic मतलब फोटोसिंथेसिस करते हैं, जैसे प्लांट करते हैं, सन, सन रेज उनके ऊपर फॉल होती है और सन रेज को वो, अ, ले करके अपना फूड बना लेते हैं। आपने, अ, लास्ट क्लास में पढ़ा है कि वो ग्लूकोज स्टार्च फॉर्म करते हैं on the presence of sun, क्योंकि उनमें एक पिगमेंट होता है, उस पिगमेंट का नाम होता है क्लोरोफिल और वो रहता है क्लोरोप्लास्ट के अंदर। तो जिन भी बैक्टीरिया में वो क्लोरोफिल पिगमेंट होता है वो फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफिक बैक्टीरिया होते हैं। सेकेंड ऐसे होते हैं जो केमिकल से अपना फूड लेते हैं, जैसे कि कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफिक बैक्टीरिया। अभी मैं दोनों के एग्जाम्पल आपको आगे डिस्कस करूँगा। तो उसके बाद सेकेंड टाइप के बैक्टीरिया हैं, जैसे हमने ऑटोट्रॉफिक पढ़ा, उसी टाइप के सेकेंड टाइप के बैक्टीरिया that is heterotrophic. तो हेट्रोट्रॉफिक में क्या होता है, एक बहुत बड़ी मेजॉरिटी होती है बैक्टीरिया, बैक्टीरिया की, वो हेट्रोट्रॉफिक है। That is they do not synthesize their own food but depend on other organism और dead organic matter for food. तो दूसरे ऑर्गेनिज्म के ऊपर या डेड ऑर्गेनिक मैटर के ऊपर वो डिपेंड रहते हैं अपने फूड के लिए, इसीलिए उनको बोलते हैं हेट्रोट्रॉफिक। हेट्रो मीन्स होता है, अ, डिफरेंट और ट्रॉपिज्म मतलब डिफरेंट के ऊपर डिपेंड होना। Okay, now classification of bacteria देखेंगे या kingdom ऑफ Monera देखेंगे तो इसमें ये है कि, अ, क्लासिफिकेशन में दो पार्ट में kingdom Monera को डिवाइड कर दिया है। फर्स्ट है आर्की बैक्टीरिया और सेकंड है, सेकंड पार्ट है you bacteria. Okay, so archaebacteria क्या होता है, ये बैक्टीरिया जो होते हैं स्पेशल होते हैं since they live in some of the most harsh habitat, जैसे कि एक्सट्रीमली सॉल्टी एरियाज है जिनको हम, जिन बैक्टीरिया को हम बोलते हैं हेलोफाइट्स। हॉट स्प्रिंग में रहने वाले बैक्टीरिया को थर्मो एसिडोफिल्स बोलते हैं। मार्शी एरिया में रहने वाले को हम मेथनोजन्स बोलते हैं, ठीक है। आर्की बैक्टीरिया जो है दूसरे बैक्टीरिया से ऐसे डिफर करते हैं क्योंकि उनका सेल वॉल का स्ट्रक्चर अलग होता है। तो उनका सेल वॉल का स्ट्रक्चर इतना डिफरेंट होता है कि वो इतने एक्सट्रीम हैबिटाट को भी विथ स्टैंड करने के, यानी कि झेलने के लिए रेडी हो जाते हैं, एक्सट्रीम कंडीशन में भी अपने आप को सर्वाइव कर पाते हैं। मेथनोजन्स जो होते हैं, मेथनोजन्स मतलब जो बैक्टीरिया है जो मार्शी एरिया, तो मेथनोजन्स जो है वो कई बहुत सारे ऐसे मेथनोजन हैं जो रूमिनेंट एनिमल जैसे कि काऊ है, बफेलो जो होते हैं। रूमिनेंट मतलब जो बेसिकली अगर हम उसको हिंदी में बोलते हैं तो रूमिनेंट को बोलते हैं हम जुगाली, यानी कि एक बार फूड को जल्दी जल्दी खा लेते हैं, फिर वापस फूड जो है वो माउथ में रिटर्न आता है, फिर वो वापस जाता है चबाने के बाद। तो ऐसे जो एनिमल होते हैं जैसे काऊ है, बफेलो है, जो रूमिनेंट एनिमल्स है, उनके गट में ये प्रेजेंट होते हैं मेथनोजेंस। तो यही रिस्पॉन्सिबल होते हैं बायोगैस बनाने for the dung of these animal. तो आपको पता होगा कि जो काऊ का जो डंग होता है, काऊ डंग होता है, वो उससे एक गैस बनती है जिसको हम बायोगैस बोलते हैं। बायोगैस प्लांट्स होते हैं अलग अलग गाँवों में, तो उससे बनते हैं बायोगैस। और वो बायोगैस बनाने के लिए रिस्पॉन्सिबल यही बैक्टीरिया हैं, क्योंकि उनके डंग में जो बैक्टीरिया प्रेजेंट होते हैं that is methanogen, और वो प्रोडक्शन करते हैं मीथेन का, ठीक है। तो ये हमने पढ़ा आर्टी आर्की बैक्टीरिया के बारे में। अब देखेंगे you you bacteria. You bacteria को हम ट्रू बैक्टीरिया भी बोलते हैं। इसके थाउजेंड ऑफ डिफरेंट टाइप्स है और इनमें जो है रिजिड सेल वॉल होती है। रिजिड मतलब बहुत मजबूत, स्टेबल, ओके। अगर मोटाइल होते हैं, मोटाइल यानी कि ये मूवमेंट कर सकते हैं, ये जो, जो मूवमेंट करने वाले बैक्टीरिया हैं उसमें फ्लैजिलम, फ्लैजिलम प्रेजेंट होता है। ये जो आपको टेल लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है दैट इज फ्लैजिलम, ओके. अब इसमें भी कई सारे बैक्टीरिया आते हैं, जैसे फर्स्ट कैटेगरी साइनोबैक्टीरिया। अब what is cyanobacteria? Cyanobacteria को हम ब्लू ग्रीन एल्गी भी बोलते हैं। हाँ, फोटो में आप देख सकते हैं यहाँ पे ग्रीन एल्गी जैसे दिख रहा है। ये एक्चुअली एल्गी नहीं है, ये बैक्टीरिया है। दे हैव क्लोरोफिल, क्योंकि उनके बॉडी के अंदर क्लोरोफिल रहता है जो ग्रीन प्लांट में भी रहता है, और वो फोटोसिंथेटिक भी रहते हैं। फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफ मतलब ग्रीन क्लोरोफिल है, इट मीन्स वो अपना फूड उसकी सिंथेसिस खुद कर सकते हैं। आपने पढ़ा है कि कैसे फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस होती है, ओके। तो साइनोबैक्टीरिया जो है यूनिसेल्युलर होते हैं, कॉलोनियल भी हो सकते हैं, फिलामेंटस भी होते हैं। यूनिसेल्युलर मतलब एक सेल के बने, कॉलोनियल मतलब कॉलोनी में एक साथ ग्रुप में रहते हैं, और फिलामेंटस मतलब ये जैसे लंबे लंबे फिलामेंट दिख रहे हैं उसी तरीके से। फ्रेश वाटर हो सकते हैं, मरीन वाटर हो सकते हैं, या टेरिस्ट्रियल भी हो सकते हैं। फ्रेश वाटर यानी जो रिवर, पॉन्ड और ये सब, मरीन वाटर यानी कि सी और ओशन में, और टेरिस्ट्रियल मतलब ऐसे ज़मीन पर भी पाए जाने वाले होते हैं।
कॉलोनी जो है सराउंडेड रहती है एक जेलेटिनस शीट के थ्रू। तो इसको अगर मैं थोड़ा सा जूम करूँ तो कॉलोनी आपको दिख रही है, ये फिलामेंटस है और इसके चारों तरफ ऐसी पतली पतली शीथ लगी हुई, यही है जिलेटिनस शीथ जो उनको प्रोटेक्शन करने का काम करती है, ठीक है। They often form blooms in polluted water body. तो जो पॉल्यूटेड वाटर बॉडी में ज़्यादा ये देखते हैं, जैसे हम देखते हैं ना पॉन्ड का पानी ग्रीन ग्रीन हो जाता है, तो एक्चुअली उसमें साइनोबैक्टीरिया बहुत सारे लग जाते हैं। अब मैंने दो, अ, एक टर्म यूज़ किया था, एक कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफिक, हमने फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफिक तो देख लिया, सेकेंड है कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफिक। कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफिक में ये होता है they can fix the atmospheric nitrogen in specialised cells called heterocyst. तो वो क्या करते हैं, एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन, नाइट्रोजन को अपने स्पेशलाइज्ड सेल जिसको हेट्रोसिस्ट बोलते हैं उसमें ये स्टोर कर लेते हैं। जैसे कि नॉस्टॉक और एनाबीना होते हैं, एनाबीना ये दो टाइप के बैक्टीरिया हैं जो नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करते हैं। वो क्या करते हैं, they oxidise, oxidise various inorganic substance such as nitrate and ammonia and use the release of energy for ATP production. तो अमोनिया से अपना एनर्जी बनाते हैं बॉडी का। सेकेंड है they play a great role in recycling nutrient like nitrogen, phosphorus and sulphur, iron. तो ये सब न्यूट्रिएंट का रिसाइकलिंग करते हैं नेचर में, ठीक है। तो ये कीमोसिंथेटिक बैक्टीरिया क्योंकि ये केमिकल से, अ, काउंटर कर रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट है हेट्रोट्रॉफिक बैक्टीरिया, ये भी मोस्ट, मोस्ट अबुंडेंट है नेचर में। मेजॉरिटी आर इंपॉर्टेंट डिकम्पोजर, जो डिकम्पोज करने का काम करते हैं, ठीक है। Many of them have a significant impact on human affairs, यानी ह्यूमन के कामों में ये काम आते हैं। जैसे कि आपको पता है कि जैसे कि, अ, अ, जो, जो जानवर होते हैं जंगलों में, तो वो कई बार वहीं पे, अ, डेड हो जाते हैं। तो डेड होने के बाद उनको पहले तो जो बड़े ऑर्गेन, बड़े जंगली जानवर वो खा लेते हैं, उसके बाद जो बचता है उसको स्कैवेंजर जो होते हैं, जो सफाई करते हैं, यानी कि जो चील कौवे होते हैं वो खाते हैं। उसके बाद के जो पार्ट बचता है उसको, जो बचा हुआ रिमेनिंग पार्ट है वो वैसे ही का वैसे ही पड़ा नहीं रहता, वो धीरे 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 डिकम्पोज हो जाता है। तो इस तरीके से नेचुरली ये जो है क्लीनर बोल सकते हैं हम उसको, तो ये काम करते हैं। सेकेंड है they are helpful in making curd from milk, तो मिल्क बनाने में जो बैक्टीरिया लगता है, प्रोडक्शन ऑफ एंटीबायोटिक्स हम बनाते हैं, fixing nitrogen in legume root. Legume root आपने सुना होगा कि जो, अ, लेग्यूम, लेग्यूमिनस प्लांट रहते हैं, जैसे लाइक पी फैमिली वाले जो रहते हैं, मटर, चना, ये सब जो रहते हैं, ग्राउंड नट, तो ये सब के जो प्लांट के रूट में नॉड्यूल्स बने होते हैं, उस नॉड्यूल्स में बैक्टीरिया होते हैं, सिम्बायोटिक बैक्टीरिया, जिसको हम लोग, हम बोलते हैं नाइट्रोजनस, जो नाइट्रोजन का वहाँ पे फिक्सेशन करते हैं फ्रॉम इन्वायरमेंट। तो प्लांट को नाइट्रोजन मिल जाता है और बैक्टीरिया को वहाँ रहने के लिए प्लेस मिल जाता है। तो इस तरीके से एक सिम्बायोटिक रिलेशनशिप बन जाती है वहाँ पे, ठीक है। Some of the pathogen causing damage to the human being, crops, farm, animal and pet. लेकिन ऐसा नहीं है कि सारे बैक्टीरिया हेल्पफुल ही होते हैं, बहुत सारे बैक्टीरिया डैमेज भी करते हैं ह्यूमन बीइंग को, क्रॉप को, एनिमल्स को, पेट्स को।
जैसे कि हमको जो बैक्टीरियल डिसीजेज होती है, जैसे कॉलरा है, कॉलरा पहले एपिडेमिक था एक टाइम पे, है ना। कॉलरा जब होता था तो बहुत सारे लोगों की डेथ होती थी, तो कॉलरा भी एक एपिडेमिक था पहले। तो कॉलरा, टाइफाइड, टिटनेस, है ना, साइट्रस कैंकर एक होता है लेमन में, एक साइट्रस फूड में, उस फ्रूट्स में होता है, जैसे लेमन हो गया या ऑरेंज हो गया, तो उसमें एक जिसमें काले काले उसमें स्पॉट बन जाते हैं लेमन के ऊपर, तो साइट्रस कैंकर एक उसका डिसीज़ होता है। तो इस तरीके से सिर्फ नॉट ओनली एनिमल्स और humans, plant also affected by the disease of bacteria. Okay, that well known disease caused by the different bacteria. तो bacteria can be as a friend और can be as a foe, means, uh, दोनों काम करते हैं, फ्रेंड और एनिमी दोनों होते हैं बैक्टीरिया। तो कई बार वो हेल्प भी करते हैं और कई बैक्टीरिया जो है वो, uh, नॉन यूजफुल या हार्मफुल भी होते हैं। अब हम देख लेते हैं that is reproduction in bacteria. तो बैक्टीरिया क्या करते हैं, मेनली uh, ज़्यादा फिजन से वो होते हैं, जैसे अमीबा में हमने कई बार देखा है फिजन की बात करें तो बैक्टीरिया क्या सिंपली दो पार्ट में ऐसा डिवाइड होता है और फिर दोनों अलग-अलग बैक्टीरिया बैक्टीरिया में डिवाइड हो जाते हैं। Some time under favourable condition में वो स्पोर्स भी बनाते हैं और कई बार जो है वो ट्रांसफ़र ऑफ डीएनए करके जो है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी करते हैं, जिसको कॉन्जुगेशन बोलते हैं। अभी हम देखेंगे। तो पहला वाला जो ये वाला जो डायग्राम है दैट इज़, बैक्टीरिया का स्पोर फॉर्मेशन हो रहा है, तो उसमें जो है स्पोर बन रहे हैं बहुत सारे और स्पोर रिलीज होके नए नए, अ, जो है बैक्टीरियल स्पोर्स जाके वहाँ बैक्टीरिया बन रहे हैं। कॉन्जुगेशन में क्या होता है, दो बैक्टीरिया जो है अलग-अलग टाइप के, वो दोनों कॉन्जुगेट करते हैं और कॉन्जुगेट करने के बाद उनका डीएनए ट्रांसफ़र होता है और डीएनए ट्रांसफ़र होने के बाद उसमें क्या बन जाता है, नए बैक्टीरिया फॉर्मेशन होता है। तो इस तरीके से सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी बैक्टीरिया में होता है। नाउ माइकोप्लाज्मा, माइकोप्लाज्मा क्या है, they are organism that are completely lack cell wall, इसमें सेल वॉल ही नहीं होती, ठीक है। They are smaller living cell none, ये सबसे ज़्यादा, अ, जो है द स्मॉलेस्ट लिविंग सेल है, मतलब इससे कोई और छोटे सेल्स अभी तक देखे नहीं गए। And can with, with survive without oxygen, और बिना ऑक्सीजन को भी सर्वाइव कर सकते हैं। ये आप देख सकते हैं माइकोप्लाज्मा जो है डायग्राम में दिख रहा है। And, uh, many mycoplasma are pathogenic in in animals and plant. बहुत सारे माइकोप्लाज्मा जो है वो पैथोजेनिक नेचर होते हैं। पैथोजन मतलब आपको पता है जो डिसीज कॉज करते हैं, तो डिसीज कॉजिंग ऑर्गेनिज्म को हम पैथोजन बोलते हैं, ठीक है। तो ये पैथोजेनिक होते हैं एनिमल और प्लांट में माइकोप्लाज्मा बहुत सारे। सो, um, ये मैंने ये जो सारा जो टॉपिक है आपका लिया है NCERT text book of biology class 11, आप बुक में सारा कंटेंट है, आप उसमें भी देख सकते हैं ये सारी चीज़ें। और आई होप ये टॉपिक आपको बहुत अच्छे से समझ आया होगा और आप इसको और रेफ़र करेंगे बुक से, ठीक है। So thank you for watching the video and I hope you like the video.